क्या आप भी बहुत चल्दी धक चाते हैं, आपका कुछ भी काम करने का मन नहीं करता है। दिन भर आलस आता है, या गर कुछ काम करने की सोच भी ले तो अंदर से हिम्मत नहीं बढ़ती है। अगर आपके साथ ये सब दिक्कते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। कि सुबह सुबह की भाग तोड में लोग इतने खुचाते हैं कि सुबह का नाश्टा करना भी भूल जाते हैं ये भी एक कमजोरी का बहुत बड़ा कारण होता है मैं आपको एक ऐसी ट्रिंक बताऊंगी जिसको आप केबल दो मिरिट में बना लेंगे और आपके बॉड़ी मे पूरे दिन एनरजी रहेगी इस ट्रिंक को पीने से आप पूरे दिन खुश रहेंगे स्वस्त रहेंगे और आपको रात की नीद भी बहुत अच्छी आएगी सबसे पहले हम उन चीजों के फायते जान लेती हैं जिन चीजों को हम इस ट्रिंक को बनाने में इस्तमाल करने गाले हैं मुझफली में प्रोटीन की परियाब मात्रा पाई जाती है इससे खाने से दिल से चुड़े बिमारियों का होने का खत्रा कम हो जाता है मूमफली के नियंतम सेवन से खून के कमी कभी भी नहीं होती बढ़ती उम्र के लक्षणों को रोकने के लिए भी मूमफली का सेवन किया जाता है इसमें मौजूदा एंटी ओक्सिडेंट बर्ती उम्र के लक्षणों जैसे बारी क्रेखायों जुर्यों को बनने से रोपते हैं इसमें काल्शियम और विटामिन डी के परियाप्त मात्र होती हैं ऐसे में इसके सेवन से हड्डिया मस्बूप बनती हैं ब्रेन फंक्षन को सक्रिय करने में मौमफली बहुत कारगर होती हैं मौमफली में ओमेगा 3 फैटी ऐसिट पाया जाता है यह एक ऐसा फैटी ऐसिड है जो दिमाग की कारिशमता को बढ़ाने का कारिगरता है इसलिए जो बच्चे आपके घर में पढ़ाई करते हैं उन्हें भी आप ये ड्रिंक दे सकते हैं साथ ही मौमफली में एंटी ओक्सिडंट की मात्रा पाय जाती है इस कारण यदि आप सुभा सुभा इसका सेवन करते हैं तो दिन भर आपके तवच्चा में तास्की बर्गरार रहेगी इसमें फाइबर पोशक्तत्व की भरपूर मात्रा पाय जाती है इसका सेवन करने के कारण आपका पाचन तंत्र ठीक तरह से कारे करेगा और पेट से जुड़ी कई प्रकार की समस्याएं जैसे कप्स और पेट में दर्ज से भी बचे रहेंगे केला पेट में होने वाली कप्स की परिशानी से राहत देता है केले का सेवन शरीर में खून की मात्रा बढ़ाकर शरीर की ताकत बढ़ाता है केले में पाय जाने वाले फाइबर से पाचन क्रिया सही रहती है पाचन क्रिया सही रहने का परिणाम ये होता है कि आप तमाम बिमारियों से दूर रहते हैं ये साथ ही खून पतला करने में भी सहायक होती है केले का सेवन खून को पतला कर पूरे शरीर में उसका फ्लो बढ़ाता है केले में पाया जाने वाला मैंगनीशियम शरीर में जाकर रक्त में कॉलिस्टरॉल की मात्रा को कम करता है कॉलिस्टरॉल की मात्रा कम होने से शरीर में रक्त का संचालन सही तरीके से होता है और अगर आप शहद के फायते भी जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं यहां मैंने ये ड्रिंक बनाने के लिए कुछ इंग्रीडियन्स लिए हैं जैसे शहद, मुफली, इन मुफली को मैंने रात को प्ते 6 गंडे बिगो के रख दिया था मैं आपको एडवाइस करूँगी कि आप इसे पूरी रात बिगो के रख दीचेका और बनाना हमें ये ड्रिंक बनाने के लिए केवल इनी 3 चीज़ों की जरुरत है तो चलिए, अब इनी सब इन्ग्रीडियंट्स की हेल्प से हम अपना मुफली शेक बनाते हैं जो काफी एनर्जेटिक होगा और आपको एनर्जी देगा तो सबसे पहले मैं मुफली को जार में डाल दूँगी एक बनाना जिसे मैंने पहले ही कट कर लिया था और साथ में थोड़ा सा पानी अब इन सबी चीजों को हम ब्लेंड कर लिए तो देखिए मैंने इसे ब्लेंड कर लिया था और इस शेक बन के तयार हो चुका है जैसा कि आप देख रहे हैं ये थोड़ा धेख है आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके इसे थोड़ा पतला कर सकती है बस अब इस शेक में एक ही चीज़ की कमी है और वो है शेहर तो चलिए अब उस कमी को भी पूरा कर देते हैं और मैं इसमें थोड़ा शेहर आड़ कर देती हैं तो अब शेक पूरी तरीके से बनके तयार हो चुका है आप भी कुछ इसी तरीके से इस शेक को बना लेज़ेगा मैंने एक चीज नूटिस की है अगर आप इसमें हनी मिक्स करके लेते हैं तो यह आप भी हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा लेकिन साथ में अगर आप इसमें शुगर मिक्स करते हैं यानि चीनी मिक्स करते हैं तो यह आपको जादा टेस्टी लगेगा लेकिन मैं आपको एड़वाइस करूँगी कि अगर आप रेयली चाहते हैं एक फिट होना अपनी लाइफ में तो आप इस टेस्ट को अवाइट करिए और कुछ टाइम के लिए कुछ ऐसी चीज़ी भी लीजे जो आपकी हेल्थ के लिए अच्छी हो तो आप इसमें हनी ही अड़ कर के लिए अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो और मैंने आपको जितनी भी हेल्थ रिलेटेड टिप्स दी है वो भी पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और अगर आपने अभी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी चाके चानल को सब्सक्राइब कर दीजे साइट में बैल आइकन भी बी क्लिक कर दीजेगा जिससे आपको कुछ ऐसी ही नए नए हेल्थ से रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें थांक यू फार वाचिंग दिस वीडियो